ऐसा कोई मुद्दा नहीं है कि देश में आने वाले 2024 को वो अपने मुद्दों के बल, सुनो ना, सुन नहीं रहे और ठीक है ठीक है कर रहे हो।
ठीक है। अरे सुन तो रहे हैं आपकी बात को, आप भी अपनी, आप भी अपनी बात को लिमिटेड मैनर में बोलिए ना।
2024 को अपने मुद्दे के बलबूते पर,
ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थोड़ी है आपकी, डिबेट है।
अरे लिमिटेड कितना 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 लिमिटेड मैनर में बोले आप, बोलने नहीं दोगे और बोलेंगे लिमिटेड मैनर में बोलिए, बात भी पूरी नहीं होने देते।
आप फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं,
फिर इंटरव्यू क्यों क्यों बुलाते हो, इंटरव्यू क्यों लेते हो?
नहीं बता रहे हो आप,
आप ही खुद
इंटरव्यू नहीं ले रहे आप, डिबेट का
इतनी
पत्रकार बनो,
पार्ट है सर।
देर से आप ज्ञान देते जा रहे हो।
आप ही खुद जज बनो, आप ही खुद सब करो, क्या बुलाने की जरूरत है लोगों को?
आप PFI पे बैन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, अमित जी सीधा सा सवाल है।
पहले ही प्री जुडिसाइज होकर, पहले ही पहले ही आप डिसाइड कर लेते हो, प्री
आतंकवाद क्यों है, पूरी दुनिया आतंकवाद से क्यों
अरे आप पीएफ
प्री जुडिसाइज होकर
परेशान है?
एक्शन PFI पे हो रहा है,
किसको क्या,
PFI पे बैन होना
आप आप
किसको किसको कटघरे में खड़ा
चाहिए कि नहीं होना चाहिए, इतनी सी बात है।
एक्शन NIA
करना है,
इतनी सी बात
कर रही है, आप गुस्सा मेरे पे निकाल रहे
पहले ही
बताने के बजाय दुनिया का
हैं। एक
पहले ही प्री
ज्ञान दे रही है।
सेकंड अश्विनी उपाध्याय आपका ऑडियो डाउन है।
जुडिसाइज, इसी के इसी की तनख्वाह लेते हो क्या?
अश्विन
देखो, देश का मीडिया ये चौथा स्तंभ है, पिलर है, उसने निष्पक्ष होना चाहिए, सुनना चाहिए और लोगों में जनमत खड़ा कर बनाना चाहिए।
निष्पक्ष ही है सर, देश के पक्ष में और निष्पक्ष है।
वो आप नहीं कर रहे हो, वो आप नहीं कर, नहीं, बिल्कुल नहीं निष्पक्ष।
ठीक है रिज़वान अहमद,
आपके बातों से बिल्कुल आप निष्पक्ष नहीं लगते।
नहीं नहीं ये आपको लग सकता है, मैं देश के पक्ष में हूं, मैं निष्पक्ष हूं, लेकिन मैं PFI जैसे संगठन के पक्ष में नहीं हूं, मैं PFI जैसे संगठन के पक्ष में नहीं हूं।
आप प्री जुडिसाइज हो, देश हित में बात नहीं कर रहे हो, संविधान विरोधी बात कर रहे हो, संविधान बिल्कुल नहीं हो। आपने जो सवाल किया वो संविधान विरोधी है। आप, आप संविधान विरोधी और मुसलमान विरोधी है, एससी एसटी ओबीसी विरोधी है, एससी एसटी ओबीसी विरोधी है।
कैसे हूं मैं संविधान विरोधी जी? ओके रिज़वान अहमद, ना ना मैं कैसे हूं संविधान विरोधी? मैं तो संविधान के दायरे में सवाल पूछ रहा हूं।
सुन ही नहीं रहे हो आप। मैं, मैं, मैं जो बिल्कुल संविधान के दायरे में सवाल नहीं है।
आप, आप आ, जो संविधान विरोधी है, जो देश विरोधी है, वो जेल में जा रहे हैं, उन पे कार्रवाई हो रही है।
आप देश तोड़ने की बात कर रहे हो और देश तोड़ने की भाषा संविधान, देश तोड़ने की भाषा,
रिज़वान अहमद, ओके रिज़वान अहमद, रिज़वान अहमद,
जी जी, जय हिंद, वंदे मातरम।
जो लोग PFI का विरोध कर रहे हैं वो संविधान विरोधी हो गए हैं आज।
तीन, जी जी जी, तीन बातें कहूंगा। दो तीन साल बीत गए अमीश भाई, हम लोग डिबेट्स में बहुत रहे हैं। याद है लोग कैसे कहते थे, अरे PFI पर कार्रवाई करो ना, क्यों नहीं कर रहे हो, करो ना, करो ना, करो ना। अरे बाबा, सरकार ने तुम्हारी मान ली, कर दी कार्रवाई, अब तुम्हारे पेट में क्यों दर्द हो रहा है यार?
चुनाव, चुनाव को सामने रखकर कार्रवाई करना, एजेंसियों को काम पे लगाना,
ठीक, अरे यार इसको चुप कराओ, कौन कहां
देखिए
बिल्किस बानो के बारे में क्या हो गया, इंदिरा मेघवाल के बारे में क्या हो
मिला ये आदमी आपको? अरे चुप कराओ इसे भाई,
ये एसडी
गया?
अरे इसे चुप कराओ भाई, अरे इसे चुप कराओ अमीश यार।
बीएम कामले शांत,
हाँ तो भैया सरकार ने आज, सरकार ने आज आप लोगों की मान ली, जो सब बोलते थे करो ना, करो ना, करो ना, लोग कर दी।
जी बोलिए।
जैसे लोग बोलते थे मंदिर कब बनेगा, कब बनेगा, तो तुम्हारी बात मान ली, बना दिया मंदिर। ठीक, पहली बात। दूसरी बात अमीश भाई, अगर मुसलमान नजरिए से किसी संगठन पर हमारी सरकार को आक्रमण करना होता वैसे तो मैं एआईएमआईएम को भी pfi का एक हिस्सा ही मानता हूं, तो एआईएमआईएम पर करती, केरला की मुस्लिम लीग पर करती, आसाम की वो जो डेमोक्रेटिक फ्रंट है बदरुद्दीन की उस पर करती। पीस नहीं, पीस पार्टी को तो खैर मैं पार्टी नहीं मानता, उसमें दो तीन लोग होंगे, तो सरकार इन पर करती, इन पर तो करा नहीं।
जी।
तो भैया पीएफ, pfi पर क्यों करा? दूसरी बात, तीसरी बात, तीसरी बात, अमीश भाई आप देखना चाहते हो pfi kya hai? जो आप लोग कह रहे हो pfi के खिलाफ कार्रवाई हो, pfi का मंसूबा है, देश विरोधी मंसूबा है। अमीश भाई मैं आपसे एक जगह बिल्कुल नाराज हूं आपके भाई की तरह। जो रशीदी के पीछे पोस्टर लगा है, अरे बड़े भाई यही तो pfi है। भारत के तिरंगे में दो तलवार और खजूर, यही pfi है। भारत का नक्शा हरा, यही pfi है। लेकिन आप रशीदी को लेके आ रहे हो और आप उसको अलाउ कर रहे हो बैठना, अलाउ कर रहे हो बैठना, यही pfi है।
वाह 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 वाह।
इसी तरीके से ये संगठन मजबूत होते हैं।
अमीश ताली बजाओ, अमीश ताली बजाओ इस पर।
आपको इस जाहिल को बोलना चाहिए कि अगर तुम मेरे डिबेट में आओगे तो तुम तिरंगे पर खजूर और तलवार नहीं लगा सकते, तुम भारत को हरा नहीं दिखा सकते।
मैंने लास्ट टाइम भी बोला था, आप भारत का तिरंगा लगा लीजिए पीछे ना,
यही तो pfi चाहता है, जो ये दो कौड़ी का आदमी कर रहा है और
अमीश
या भारत का तिरंगा लगा लीजिए, या फिर आपको
आप उसको सपोर्ट कर रहे हैं।
अमीश
अगर आपको रशीदी साहब सूट करता है तो इस्लामिक झंडा लगा लीजिए।
यही तो गलती, ये तो गलती है ना आपकी
एक तरफ की बात करिए ना, या तो भारत का तिरंगा लगा लीजिए या फिर इस्लामिक झंडा लगा लीजिए, या फिर अगर आपको दोनों लगाना है तो दोनों लगा लीजिए, लेकिन भारत के नक्शे को हरा दिखाने का तात्पर्य क्या है?
अमीश अमीश बात सुनिए, अमीश
रिज़वान अहमद की भी बात का जवाब और मेरे भी पॉइंट का जवाब।
अमीश अमीश बात सुनिए, अमीश अमीश बात सुनिए, अमीश बात सुनिए।
जी। जी जी जी।
मैं फजूल बातों का मेरे पास, फजूल बातों का मेरे पास जवाब नहीं होता। जिन लोगों को देश के संविधान का पता नहीं है और जिन लोगों को ये पता नहीं कि जो भी तंजीम रजिस्टर्ड होती है, जो भी तंजीम रजिस्टर, अरे भौंको मत यार, सुनो, भौंको मत, सुनो भाई साहब, भौंको मत, सुनो,
भाई। ये गलती आपकी नहीं है, आपको डिबेट में अलाउ ही नहीं करना चाहिए। ये गलती आपकी नहीं है। आप तो दिमागी तौर से ऐसे ही हो, आप तो दिमागी तौर से जाहिल हो, आप तो दिमागी तौर से भारत को इस्लामिक राष्ट्र
अरे भौंको मत, सुनो,
शब्दों की मर्यादा रखी जाए,
बनाना चाहते हो। आप अपना काम सही कर रहे हो।
अरे भौंको मत,
शब्दों की मर्यादा रखी
प्रॉब्लम,
भौंको मत, सुनो,
जाए।
प्रॉब्लम ये है, हम गलत गलती कर रहे
रशीदी साहब, कोई
भौंको मत, सुनो,
हैं, हम गलती कर रहे हैं।
इंसान बोलते हैं, कोई भौंकता नहीं है।
अरे भौंको मत।
आपको लात मार के डिबेट से निकाल देना चाहिए।
एक सेकेंड, एक सेकेंड,
अल्लाह ने तुम्हें पूरा नहीं बनाया, अगर पूरा बना देता पता नहीं क्या करते।
नहीं देखिए इस तरह की भाषा, don't get personal, don't get personal mister Rashidi.
अल्लाह ने तुम्हें पूरा ही नहीं बनाया, पता नहीं क्या करते अगर पूरा बना देते तो।
आपको डिबेट में नहीं होना चाहिए।
सुनिए मेरी बात सुनिए।
यही pfi है, नो नो,
नहीं रशीदी साहब,
अरे पर्सनल कौन हो रहा है?
यही pfi है जो सामने नजर आ रहा है अमीश, और हम इसको अलाउ कर रहे हैं।
जाहिल कौन कह रहा है? अमीश जाहिल कौन कह रहा है? अमीश ये लंगड़ा आदमी तो कह रहा है जाहिल।
ये हमारी सबसे बड़ी गलती है।
इसको बोलो पर्सनल कौन हो रहा है?
नहीं नहीं देखिए, देखिए उन्होंने एक, एक, उन्होंने एक लॉजिक, उन्होंने एक बात रखी जो कि लॉजिकल है।
अगर तुम्हें अल्लाह पूरा बना देता शायद पता नहीं क्या करते।
अगर आप, आप लॉजिकली जवाब दीजिए,
यही pfi है, यही pfi
तो मैं जवाब दे रहा हूं ना,
आप,
है जो हमारे सामने
सुनिए
आप कह रहे भौंको,
है।
सुनिए जवाब उसका, जवाब
मुझे लगता नहीं ये शब्द सही है।
ये गलत है, ये
सुनिए ना
एक एक रिजवान, रिजवान
गलत है, ये देश के लिए गलत है।
भाई साहब, जवाब सुनिए, जवाब सुनिए,
आपसे हम उम्मीद करते हैं कि आप रशीदी को उठाकर बाहर फेंकिए।
जवाब सुनिए।
एक
मेरे, मेरा, देखिए ये भौंकेगा, भौंकता रहेगा ये आदमी, जवाब नहीं सुनेगा।
नहीं देखिए, कोई देखिए इंसान बोलते हैं, इंसान
मेरी बात सुनिए, मैं, मेरी
अरे
बोलते हैं, आप,
ये
भाई मैं भौंकूं
आपको उनकी बात
सुनिए,
या काटूं वो छोड़ो,
पे ऑब्जेक्शन है, आप ऑब्जेक्शन रेज करिए।
मेरी ये ऑर्गेनाइजेशन सुनिए सुनिए सुनिए, मेरी ये ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर्ड है और देश के संविधान के मुताबिक रजिस्टर्ड है।
वो छोड़ो। अमीश भाई हटाइए इस इस आदमी को, pfi का एजेंट है ये, हटाइए इसे यहाँ से।
जिस लो, जिन लोगों को ये नहीं पता, जिन लोगों
यही तो pfi चाहता है, जो ये नक्शा पीछे
अच्छा ठीक है, ठीक है,
<laughs>
लगा के बैठा है,
एक रिज़वान अहमद, आपने एक,
भौंकिए भौंकिए
यही
एक वक्तव्य,
भौंकिए
pfi चाहता है।
रिज़वान अहमद, मेरा
हटाइए इस आदमी को।
भौंकिए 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 भौंकिए,
निवे-, रिज़वान अहमद मेरा निवेदन स्वीकार करिए। आपने बोला कि ऐसे व्यक्ति को हटना चाहिए, ऐसे व्यक्ति को हटना चाहिए जो तिरंगे, जो तिरंगे, जो भारत, अ, जो भारत का नक्शा है उसको हरा कर देता है। आपकी बात, आप, आप, आपने अपनी एक डिमांड रेज करी।
और तिरंगे पे, और तिरंगे पे तलवार और खजूर दिखा रहा है, तिरंगे पे तलवार और खजूर दिखा रहा है।
let me, let एक सेकेंड, रिज़वान अहमद, रिज़वान अहमद now keep क्वाइट। अब आपने अपनी बात को रख लिया, आपने अपनी बात को रख लिया। एक सेकेंड, एक सेकेंड, रा-, रशीदी, रशीदी साहब, लॉजिकल एक, एक रिज़वान अहमद ने लॉजिकल बात रखी कि आपने, आपने भारत के नक्शे को हरा क्यों दिखा रखा है।
क्वाइट होंगे ये, चुप होंगे। देखो ये चुप नहीं होगा ये आदमी, ये आदमी चुप नहीं होगा।
आप उनको भौंकना भौंकना कह रहे हैं, मुझे नहीं लगता ये मर्यादित शब्द है। मेरा निवेदन है इस तरह के शब्दावली मेरे कार्यक्रम में ना बोले तो बेहतर है। रिक्वेस्ट है मेरी आप।
जाहिल किसने कहा पहले? जाहिल किसने कहा पहले? अमीश जाहिल पहले किसने कहा? आपने उस वक्त तो नहीं बोला जाहिल क्यों बोल रहे हो तुम?
उसके लिए भी मैंने रोका, उसके लिए भी मैंने रोका और दोबारा नहीं बोला गया वो शब्द, दोबारा नहीं बोला गया।
बोलो ना उसको, उसको बोलो, बोलो माफी मांगे, बोलो वो माफी मांगे, बोलो वो माफी मांगे, बोलो वो माफी मांगे, बोलो उसको माफी मांगे, आप उसको बोलो माफी मांगे,
उन्होंने आपको तीन बारी जाहिल बोला, लेकिन आपने उसके बाद दस बारी उनको भौंकना भौंकना बोला, उन्होंने वापस नहीं बोला। मैं आपको बोला हूं कि आप ये शब्द मत बोलिए, आप अपनी बात को रखिए। आप, आपको जो मैं बोल रहा हूं,
बोलो उसको माफी मांगे।
मैं तैयार हूँ अमीश, मैं नेशनल टीवी पर माफी मांगने को तैयार हूँ।
नहीं नहीं नहीं, आप उसको पहले बोलो वो माफी मांगे।
अगर मैं तैयार हूँ,
ये डिबेट करने
ओके, वो कह रहे हैं मैं तैयार
अरे मैं
बैठता है या अपनी, या
हूं,
तैयार हूँ ना, मैं नेशनल टीवी पर, मैं नेशनल टीवी पर, सुनिए, मैं नेशनल टीवी पर माफी मांगने को तैयार हूँ।
अपनी, अपनी माफी मांगो, मांगो माफी, मांगो माफी,
अगर रशीदी ये वादा करें कि अगली बार जब वो आएँगे तो पीछे हरा हिंदुस्तान नहीं होगा, मैं तैयार हूँ।
मांगो, मांगो माफी, मांगो माफी, माफी मांगो।
आप वादा करिए,
तो तैयार है वो,
मैं संविधान के खिलाफ नहीं, आप
आप वादा करिए,
तैयार है अब तो।
माफी मांगो पहले,
आप वादा करिए। दो कौड़ी क्या बुलाना,
एक सेकंड, ऑडियो डाउन करते हैं, एक एक करके, एक एक करके।
पहले माफी।
मैं किसी और के पास नहीं जा रहा, मैं आप ही लोगों के पास हूं। मैं आपसे पूछता हूं, मैं आपसे पूछता हूं, अब वो तैयार है माफी मांगने के लिए, लेकिन आप वादा करिए कि पीछे हरा हिंदुस्तान नहीं दिखाएँगे, हिंदुस्तान का जो रंग है वो दिखाइए। ये तो लॉजिकल बात है रशीदी साहब।
अगर, अगर सुनिए, अगर मेरा ये, अगर मेरा ये अमल, अगर मेरा ये अमल संविधान के खिलाफ है तो मैं बदलने को तैयार हूँ। आप इसको साबित कर दो कि संविधान के खिलाफ है,
देखिए कहीं तो आप, अब आप कह रहे हैं कि रिजवान माफी
कर दो साबित इसको
तुम लोग यही
मांगे,
संविधान के खिलाफ है। अरे बेतुकी बात लेके चलते हो यार अमीश, अमीश आप पत्रकार नहीं हो क्या?
करते हो।
क्या बेतुकी बात लेके चलते हो?
अरे अमीश, यही तो pfi का मंसूबा है, आप समझ क्यों नहीं रहे हैं इस बात को?
आप भी जाहिल के चक्कर में पड़ गए। इस आधे अधूरे आदमी के चक्कर में पड़ गए आप भी, इसके ट्रेप में आ गए आप भी।
यही pfi का मंसूबा है अमीश, जो इसके पीछे नक्शा नजर आ रहा है वही pfi का
अमीश इस आधे
ठीक है।
मंसूबा है।
अधूरे आदमी के ट्रेप में आ गए आप भी।
हटाओ इसे डिबेट से अमीश।
इतना समझदार पत्रकार होकर, इतना समझदार पत्रकार होकर इस आधे अधूरे के चक्कर में पड़ गए।
अच्छा मैं मैं एक सेकंड, मेरा निवेदन है। नहीं नहीं, देखिए देखिए, किसी के लिए इस तरह के पर्सनल एक शब्द नहीं, मेरा बार बार मैं बार बार निवेदन करता हूँ।
ये संविधान के खिलाफ है क्या? बोलो बोलो ये संविधान के खिलाफ है क्या?
नहीं, देखिए, लेकिन लेकिन आप, लेकिन लेकिन हिंदुस्तान को हरा क्यों दिखाया जाएगा?
बोलो ये संविधान के खिलाफ है क्या?
हिंदुस्तान को हरा क्यों दिखाया?
अरे बोलिए ये संविधान के खिलाफ है क्या?
नहीं, संविधान के खिलाफ की बात नहीं है, पर हिंदुस्तान को हरा क्यों दिखाया जाएगा?
आप पत्रकार हो, कौन से पत्रकार हो भाई?
अश्विनी उपाध्याय अश्विनी उपाध्याय wants to make a point.
कहां से पत्रकारिता सीखी है आपने?
Ashwini Upadhyay ji, एक सेकंड, अश्विनी जी, अश्विनी उपाध्याय, ओके, अश्विनी उपाध्याय, देखिए मैंने
कहां से आपने पत्रकारिता सीखी? कहां से आपने पत्रकारिता सीखी है? बताइए कहां ये संविधान
नहीं देखिए
पत्रकारिता कहां से सीखी है, आपने देशभक्ति कहां से सीखनी है, इसकी डिबेट नहीं है ना ये।
के खिलाफ?
अश्विनी उपाध्याय, टेन सेकेंड्स, टेन सेकेंड अश्विनी उपाध्याय
देखिए अमित जी, आ, मैंने कहा ना जो टे, टेररिज्म के जिहाद के अलग अलग चेहरे हैं, कुछ सॉफ्ट हैं, कुछ रेकी करते हैं, कुछ गला काटते हैं, कुछ विदेशों से फंडिंग लेते हैं, कुछ हनी ट्रैप में फंसाते हैं, कुछ उसको मीडिया में आके डिफेंड करते हैं। अलग अलग रूप है और देश देख रहा है कि जब आपने एक सवाल पूछा कि pfi.
जी जी जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बहुत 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 शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे यहां कार्यक्रम को समाप्त करना पड़ेगा, लेकिन उम्मीद है आज का कार्यक्रम आपको पसंद आया होगा। आज इस कार्यक्रम के दो हिस्से थे, एक तरफ हमने चर्चा करी जो कि बहुत महत्वपूर्ण थी, और दूसरे हिस्से में हमने बात करी जो pfi पे बड़ा खुलासा है उसके बारे में। फिलहाल aar paar को यहीं समाप्त करते हैं, लेकिन निष्कर्ष यही है कि pfi का खूंटा अभी और टाइट होगा, और जब टाइट होगा तो लोगों की और तेज आवाजें निकलेंगी, क्योंकि इसके तार जहां जुड़े हैं, जब वो तार खींचेंगे तो कई लोग बाहर आएंगे। फिलहाल aar paar में इतना ही, और मैं बार-बार कह रहा हूं ये हिंदू मुसलमान का विषय नहीं है, ये देश की इंटरनल।